तो welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास आपके अपने चैनल में फिर स्वागत करता हूँ। तो स्टूडेंट आज हम बात करेंगे आपके M4-R5 जो मॉक टेस्ट सीरीज हमारी चल रही थी। इससे पहले हमने आपको इसका पार्ट वन सॉल्व करवाया था, जिसमें ऑब्जेक्टिव और उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट गाइडेंस आपको दी थी। आशा करते हैं वो वीडियो आपको समझ में आ गई होगी, अच्छी लगी होगी। तो आज हम इसका पार्ट सेकंड आपके लिए रिकॉर्ड करने जा रहे हैं यहाँ पे, जो कि सॉल्यूशन होगा आपका मैच द कॉलम और फिल फिल इन द ब्लैंक्स का, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। और साइट आपकी अभी बंद चल रही है, तो प्लीज़ अभी आप पेमेंट वगैरह ना करें कोई भी, और कोई भी फॉर्म अभी ना भरें जिससे कि आपका दिक्कत ना हो। तो अभी फ़िलहाल मैं आपको साइट दिखा दूँ अगर स्टूडेंट वाली, तो वहाँ पे देखिए अपडेट अपडेट्स चल रही है, यानी कि मेंटेनेंस चल रही है, कुछ ना कुछ जो भी प्रॉब्लम हो। तो फिलहाल अभी उसमें कोई भी प्रक्रिया नहीं होगी। तो आप आप लोग मुझको मैसेज कर रहे हैं क्या सर एडमिट कार्ड आ गया या कुछ आ गया, तो देख सकते हैं इस प्रकार से एरर मैसेज आपको शो होगा, ठीक है। तो अभी फॉर्म को ना भरें। तो चलिए आज मेरे पास पेपर सेट अवेलेबल है, जो कि है M three M four R five, जो कि ये हमारे बच्चे पढ़ेंगे न्यू वाले, ठीक है। ओल्ड वालों को ये नहीं पढ़ना है क्योंकि उनके सिलेबस में ये कोर्स नहीं है। अगर वो नेक्स्ट टाइम देना चाहते हैं तो अपनी तैयारी इस पर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी हम शुरू करते हैं फटाफट, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन देखते हैं थ्री पॉइंट वन लिखा गया है default boot loader for Arduino, यानी कि डिफ़ॉल्ट यानी कि मान लीजिए कोई बूट लोडर आपका होता है, वो आपका क्या होता है, यानी कि आप जानते हो तमाम तरह के डिवाइसेस होती हैं, जैसे कि मोबाइल हो गया या लैपटॉप हो गया या टीवी हो गई, सभी में एक डिफ़ॉल्ट सेटिंग होती है, ठीक है। तो वही यहाँ पे बेसिकली पूछा गया है। तो आर्डिनो के लिए जो जो डिफ़ॉल्ट बूट लोडर है वो आपका क्या कहलाता है, यानी कि बूट अगर हमको करना है उसको, सभी में हम बूट करते हैं, मोबाइल में भी बूट करते हैं और आपका कंप्यूटर में भी बूट करते हैं, लैपटॉप में भी बूट करते हैं, तो सभी में एक बूट की एक प्रक्रिया होती है। तो उसी प्रक्रिया के बारे में यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे। तो जो आर्डिनो को बूट करने का डिफ़ॉल्ट प्रोसेस है, वो प्रोसेस यहाँ पे क्या है वो आपको बताना है, ठीक है। तो ये कैसे इसका आंसर आपको मालूम पड़ेगा, इसकी थ्योरी से। जब आप आर्डिनो की थ्योरी पढ़ेंगे, उसकी प्रोग्रामिंग को इंस्टॉलेशन पढ़ेंगे, तब आपको इसका आंसर निकल के आएगा। तो देखिए एक ऑप्शन यहाँ पे लिख के आ रहा है, देखिए बूट, सबसे पहले आपको क्या ऑप्शन मिला, बूट लोडर। तो आपको इससे जुड़ता हुआ ऑप्शन ढूंढना है। तो क्या कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, देखिए यहाँ पे बूट लिखा हुआ है। तो ऑप्टी बूट एक प्रकार का डिफॉल्ट बूट लोडर है, जिससे जिसके कारण से हम, जिसके द्वारा हम आर्डिनो को बूट कर सकते हैं। इसके अलावा भी तमाम तरह के बूट होते हैं, लेकिन डिफ़ॉल्ट जो बाय डिफ़ॉल्ट आपको सॉफ्टवेयर के साथ मिलता है वो बूट आपका कहलाता है ऑप्टी बूट, ठीक है। तो ये आपका सबसे पहला बूट है। इसके बाद आप तमाम तरह के बूट यूज़ करें, वो अलग चीज़ है। जो डिफ़ॉल्ट बूट है वो आपका ऑप्टी बूट कहलाता है आपका आर्डिनो यूनो के बोर्ड में, ठीक है। तो 3.1 का ऑप्शन क्या बनेगा, सी।
क्वेश्चन नंबर सेकंड बताएं answer. P W M pins in Arduino Uno, ये आपका क्या कहलाता है? पी डब्ल्यू एम कल मैंने एक क्वेश्चन आपको बताया था, ऐसे से मिलता जुलता था आपका, तो बताइए इसके बारे में क्या होना चाहिए। सारे ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल हैं बेसिकली। तो देखिए आर्डिनो यूनो में पी डब्ल्यू एम पिन क्या काम आपका करता है बेसिकली, तो आपको ऑप्शन बताना है। तो देखते हैं इसमें क्या ऑप्शन आपके अवेलेबल हैं। तो बताइए आपका क्या होना चाहिए यहाँ पे। तो देखिए मैंने कल आपको एक क्वेश्चन बताया था जिसमें बताया था कि माइक्रो कंट्रोलर वाला जो क्वेश्चन बताया था उसमें मैंने आपको बताया था कि बारह पिन्स और छः पिन्स इस प्रकार से होते हैं आपके। तो देखिए बारह तो कहीं ऑप्शन दिख नहीं रहा आपको, सिक्स का ऑप्शन दिख, दिख रहा था, यानी सिक्स पिन्स आपके होते हैं। पी पिन्स पूछा ना तो पिन्स की संख्या बतानी, तो पिन्स आपके कितने या तो बारह होते हैं या तो छः होते हैं, तो दोनों आपके यहाँ पे अवेलेबल हैं। यहाँ पे देखिए सिक्स दिया हुआ, बारह नहीं दिया क्योंकि बारह का ऑप्शन नहीं पूछा गया। पी डब्ल्यू एम पिन्स का पूछा गया तो पी डब्ल्यू एम पिन्स में कितने होते हैं आपके, छः पिन्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से ऑप्शन इसका निकलेगा, पिन्स की संख्या पूछी गई है, पिन्स कितने होते हैं, छः। डिवाइस आप उठाकर देखेंगे आर्डिनो की, A R D U I N O, तो देखिए आर्डिनो के मैं पिन्स आपको दिखा देता हूँ। तो कहीं भी किसी भी डायग्राम में आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको जो पिन्स दिख देंगे, देखिए रेड कलर से तो दिख रहा है पी डब्ल्यू एम वाले पिन्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, छः पिन्स आपको दिखाई देगा आपके कहाँ कहाँ होते हैं। जहाँ पे रेड कलर से इसमें देखिए सारे पिन्स के नाम दिए हैं। ये बेस्ट चित्र है एकदम, एक नंबर का चित्र है ये। ए वी आर के कितने पिन्स होते हैं वो देखिए यहाँ पे दिए गए हैं येलो कलर से। उसके बाद डिजिटल पिन्स कितने होते हैं वो देखिए यहाँ पे दिए गए हैं आपके। एनालॉग कितने होते हैं वो आपके ये दिए गए हैं। तो इस, इस डायग्राम को जरूर डाउनलोड कर लें, इससे आपके इसी बोर्ड से आपके कम से कम पचास क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे आपके हर बार, मैं आपको बता रहा हूँ। तो इस, इस ये जो डायग्राम मैंने निकाला ये मुझको भी नहीं दिखा था, ये अभी दिखा है मुझको। तो आप इस डायग्राम को सेव कर लें, डाउनलोड कर लें, जो कि अभी हमने आपके सामने सर्च किया है। देखिए बहुत अच्छा डायग्राम है और इससे तमाम क्वेश्चन बनेंगे। अब मान लीजिए अभी यहाँ पूछा गया पी डब्ल्यू एम पिन्स, अभी एस पी आई पिन्स के बारे में, सीरियल या पावर किसी के बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसको समझ लिया आपने कितने पिन होते हैं, ऑप्शन बनेगा सिक्स। थ्री पॉइंट थ्री है इनफॉर्मल कम्युनिकेशन, अनौपचारिक संचार किसके माध्यम से किया जाता है, यहाँ पे बताइए। थ्री पॉइंट थ्री का है तो ऑप्शन बनेगा इसमें, बताएं आपको अगर पता हो तो। ये भी नए नए चैप्टर है तो आपको ऑप्शन बेसिकली नहीं मिलेंगे, आपको उसको एक बार रटना ही पड़ेगा। तो इन्फॉर्मे इनफॉर्मल कम्युनिकेशन जो आपका होता है उसको हम लोग बोलते हैं ग्रेप वाइन। ऑप्शन बनेगा थ्री पॉइंट थ्री का सेवन नंबर, यानी कि सेवन नंबर की बात करें तो जी ऑप्शन होगा ये आपका ग्रेप वाइन, ठीक है।
फोर नंबर है analog read method in Arduino Uno return value range, यानी कि एनालॉग आर्डिनो यूनो में एनालॉग रीड मेथड वैल्यू की रेंज कितनी होती है, ठीक है। अगर आप एनालॉग की जो डिवाइस आपकी होती है आर्डिनो यूनो की, उसमें हम एनालॉग को रीड करना चाहते हैं, उसकी जो रेंज होती है कितने तक आप उसको एनालॉग को रेंज को या कहते हैं आप क्या कर सकते हैं, नाप सकते हैं, यानी कि उसकी रेंज को आप निकाल सकते हैं, वैल्यू उसकी निकाल सकते हैं। तो देखिए थ्री पॉइंट फोर को ऑप्शन होगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा, ठीक है। तो थ्री पॉइंट फोर में ए में देखिए क्या ऑप्शन दिया गया आपका, रेंज आपकी, देखिए यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे दिया है इन्होंने एट नंबर में दे दिया है बेसिकली, तो यही इसका ऑप्शन होगा, एट नंबर में दिया है जीरो से लेके वन जीरो टू एट, ठीक है, जीरो से लेके वन जीरो टू थ्री तक इतनी रेंज आपकी होती है। 3.5 ओपन सोर्स सिस्टम आपका पूछा है, ठीक है। ओपन सोर्स सिस्टम देखिए यहाँ पे क्या दिया है आपका, विंडोज़ है कि लाइनक्स, अब ये भी आपको बताना पड़ेगा। देखिए वो दोनों का ऑप्शन दे दिया है यहाँ पे आपका। 3.5 का ऑप्शन बताइए क्या होना चाहिए। देखिए विंडोज़ जो है आपकी वो वो फ्री वेयर नहीं है, विंडोज़ के लिए आपको पे करना पड़ता है। अगर आप उसका ट्रायल वर्जन नहीं यूज़ करना चाहते हैं, अगर आप जो पूरा वर्जन यूज़ करना चाहते हैं एंटरप्राइजेस, तो वो आपको उसके लिए पे पेड भी करना पड़ता है माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा। लेकिन जो लिनक्स का अगर कोई वर्जन यूज़ करते हैं वो आपको क्या होता है, ओपन सोर्स होता है, ठीक है। वो चाहे विदाउट की के भी आपका यूज होता है। इसमें कभी कभार आपको विंडोज़ की के साथ ओरिजिनल वर्जन जब हम परचेज करते हैं तो उसके लिए आपको करीबन बीस से छत्तीस हज़ार रुपये पे करने पड़ते हैं, लेकिन लाइनक्स में ऐसा नहीं है। तो ओपन सोर्स सिस्टम आपका कौन सा है, लाइनक्स, ना कि विंडोज़, ठीक है, गलत ऑप्शन ना लगाएं। 3.6 है program written in Arduino ID, यानी कि प्रोग्राम किस प्रकार से लिखते हैं हम अपने आरडीओ में, यानी कि प्रोग्राम आरडीओ आईडी में लिखा गया है, किस तरह से लिखा गया है, 3.6 का ऑप्शन बताएं। तो इसमें जब भी हम प्रोग्राम लिखते हैं आईडी में तो किसके रूप में लिखते हैं, स्केच के रूप में, सॉरी स्केच के रूप में। तो ऑप्शन देखिए यहाँ पे दिया गया है स्केच के रूप में लिखते हैं, ठीक है, इसका ऑप्शन बनेगा स्केच। 3.7 है the term IoT was coined in, यानी कि आपकी जो IOT शब्द को गढ़ा गया था किसके माध्यम से, तो बताइए इसमें क्या ऑप्शन होगा 3.7 का। अच्छा क्वेश्चन है, 3.7 का डी ऑप्शन बनेगा, यानी कि कब बना गया था आपका डी, यानी कि फोर्थ ऑप्शन बनेगा 1999 में IoT को डेवलप किया गया था, ठीक है, 1999।
सिंगल लाइन कमेंट किस प्रकार से अगर आपको कमेंट डालना है तो देखिए कमेंट डालने के लिए हम लोग बेसिकली क्या यूज़ करते हैं, अगर अलग अलग लैंग्वेज की बात करें तो सब में अलग अलग, किसी में स्टार से होता है, किसी में सिंगल फॉरवर्ड स्लैश होता है, किसी में डबल फॉरवर्ड स्लैश होता है। तो आपका पाइथन ने पूछा गया है, ठीक है। तो 3.8 का देखिए ऑप्शन क्या होगा, एक ही ऑप्शन है यहाँ पे दिया हुआ है, डबल फॉरवर्ड स्लैश, यानी कि जब भी कोई कमेंट होगा तो उसमें कोई अलग एक सिंबल आपका यूज होगा कोई भी कोड को ब्लॉक करने के लिए। तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पे नाइन। नाइन नंबर है analog write method in Arduino Uno accept value range, यानी कि आर्डिनो यूनो में एनालॉग राइट विधि मान श्रेणी को स्वीकार करती है, यानी कि तो यहाँ देखिए आप फिर से एक रेंज के बारे में आपसे पूछा गया है, तो जितने भी रेंज वाले क्वेश्चन होंगे तो आपको क्या ढूंढना है, रेंज ढूंढना है, लेकिन कौन सी रेंज कहाँ यूज होगी ये आपको मालूम होना चाहिए। जैसे कि एनालॉग रीड करता है मेथड, जो रिटर्न वैल्यू होगी उसको कितनी होनी चाहिए, जो एनालॉग की रिटर्न वैल्यू आपकी, तो देखिए इसका आंसर ये है, एनालॉग राइट करता है मेथड और एक्सेप्ट वैल्यू कितनी होगी, तो कितनी तक एक्सेप्ट करेगा, जीरो से लेकर दो सौ पचपन। तो क्वेश्चन के आंसर आपको इसी में दिए होते हैं, इसके लिए आपको रटना नहीं है। देखिए रेंज पूछा है यहाँ पे तो आपको रेंज ढूंढनी है, दोनों में रेंज है तो रेंज आपको ढूंढनी है, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम पूछा था ओपन सोर्स, तो आपको पता है लाइनक्स होगा, ठीक है। IOT को कब डेवलप किया गया था, तो डेवलप कब किया गया यानी उसका सन होगा कोई 2000, 2001, 1995, 1990, तो आपको सन ढूंढना, इस प्रकार से आंसर ढूंढे जाते हैं, ठीक है। उसी प्रकार से तमाम आप क्वेश्चन दिए गए, इसी प्रकार से आपको आंसर इसके ढूंढने होते हैं। लास्ट क्वेश्चन है आपका इसमें, function called once in Arduino program, 3.10 है आपका यहाँ पे कि जो आपका आर्डिनो प्रोग्राम में एक बार बुलाया जाने वाला फंक्शन आपका क्या कहलाता है, तो 10 का ऑप्शन बनेगा। देखिए जब भी हम पाइथन को प्रोग्राम को फंक्शन को कॉल करते हैं उसके लिए हम सेटअप का यूज़ करते हैं। अब देखिए यहाँ पे पूछा फंक्शन का, तो आपको फंक्शन ढूंढना, फंक्शन को आपको पता है सिंगल ब्रैकेट के साथ यूज़ किया जाता है, तो आपको यहाँ पे फंक्शन ढूंढना था, तो आपको फंक्शन एक ही दिख रहा है और कोई फाइल तो यहाँ पे नाम दिख नहीं रही है, तो ऑप्शन बनेगा ये। तो देखिए आंसर मैंने भी इसको नहीं पढ़ा, आपने भी नहीं पढ़ा, तो आंसर किस प्रकार से निकाला गया, सिर्फ ये जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहे थे उसी के बिहाफ पे उन्हीं के जो पॉइंट पूछे गए थे, जैसे कि इसमें रेंज पूछना है तो हमें रेंज ढूंढना है, इसमें रेंज कहाँ है। उसी प्रकार से फंक्शन पूछा गया तो हमें फंक्शन ढूंढना है, मेरे कौन सा फंक्शन है। सिंपल सा आपको दिखाई दे रहा है कि एक ही फंक्शन है। अगर आप किसी में फंक्शन यूज करेंगे तो फंक्शन में आपको पता है सिंगल ब्रैकेट के साथ सी, सी प्लस प्लस, जावा सभी फंक्शन को इसी प्रकार से लिखा जाता है, ठीक है। तो सिंपल सा है, इस प्रकार से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसमें कोई आपको रटना नहीं है, ना ही आपको ज़्यादा किताब उठानी, ना कोई नोट पढ़ना, वही क्वेश्चन मिलेगा वही आंसर। कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको थ्योरी बेस होती हैं, इसमें कोई बेसिकली थ्योरी बेस नहीं थी। हाँ, ये क्वेश्चन जो आप डिफॉल्ट बूट लोडर वाला था, इसके लिए आपको ये पता होना चाहिए कि हाँ ऑप्टी बूट के द्वारा। तो ये जब प्रैक्टिकल करते हैं, थ्योरी करते हैं, तो बार बार आपको रेंज उसी प्रकार से ये रेंज वगैरह होती है, ये भी आपको याद हो जाती है। हाँ, इतनी इसकी रेंज इतनी होती है। जब प्रैक्टिकल और जब हम थ्योरी पढ़ते हैं तो उससे हमको ये तैयार हो जाता है, ठीक है। तो आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। सिंपल वे में आपको मैंने समझा दिया कैसे इसके आंसर ढूंढने होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, इसी में fill in the blanks 4.1।
पहला क्वेश्चन है IC contain memory input output peripheral along with processing capability, यानी कि आईसी में जो प्रोसेसिंग क्षमता के साथ मेमोरी इनपुट आउटपुट परिधीय होती है, कितनी होती है 4.1 का। तो देखिए यहाँ पे पूछा गया है, सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए अब यहाँ पे पूछा आईसी, ठीक है, आईसी का नाम दिया गया यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट का पूछ, पूछा गया, और ये कंटेंट करता है memory input output peripheral along with processing capability. तो अभी कल के जो वीडियो में बताया गया था IOT वाली, जो प्रोसेसिंग का काम किसके द्वारा, किसके द्वारा होता है सारा, माइक्रो कंट्रोलर का। तो ऑप्शन क्या बनेगा, माइक्रो कंट्रोलर। अब देखिए प्रोसेसिंग का नाम ले लिया है और इनपुट आउटपुट का काम कर रहा है, तो प्रोसेसिंग किसके माध्यम से होती है, माइक्रो कंट्रोलर के द्वारा होती है, जो कि इनपुट आउटपुट का आदान प्रदान करता है आपके आईसी मेमोरी में। कौन करता है, माइक्रो, माइक्रो कंट्रोलर। तो ऑप्शन बनेगा ए, सिंपल सा है। माइक्रो कंट्रोलर का एक क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा, तो जरूर उसको पढ़ लें, क्योंकि एक बड़ी डिवाइस है आपके आर्डिनो की। 4.2 analog write method is used for pins in Arduino. अब देखिए यहाँ पे फिर से analog write method is used for pins in Arduino. अब यहाँ पे पिनों की संख्या नहीं है, लेकिन कौन सा मेथड यूज करती है, यानी कि एनालॉग जो आर्डिनो में पिन्स के लिए एनालॉग लिखने की विधि का उपयोग किया था, कौन सी विधि आपकी यहाँ पे लिखी जाती है। तो 4.2 का देखिए ऑप्शन बनेगा। देखिए पिन्स के लिए भी आपको छह पिन्स बताए गए थे ना, आपको छह पिन्स बताए गए, तो छह पिन्स तो नहीं, लेकिन उसके लिए विधि हम लोग कौन सी यूज करते हैं, पी डब्ल्यू एम। आया आंसर कैसे, देखिए क्वेश्चन को किस प्रकार से चेंज किया गया। इस क्वेश्चन में जो आपका पूछा गया था, आ, ये आपका है 6 नंबर था, इसमें जो आपको ऑप्शन आया था वो आर्डुइनो में उसकी पिन्स के बारे में पूछा गया था, तो वहाँ पे पी डब्ल्यू एम का जिक्र किया गया था, ठीक है। तो वहाँ पी डब्ल्यू एम आपको लिख गया था कि यहाँ पी डब्ल्यू एम में 6 आपके पिन्स होते हैं। क्वेश्चन नंबर ये था P W M pins Arduino Uno 6 pin होते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको पिन ना दिखा के उनकी वैल्यू पूछ लिया किसमें नापी जाती है, तो पी डब्ल्यू एम, ठीक है। तो ऑप्शन बनेगा जे। ऐसे आंसर आपके निकाले जाते हैं, ठीक है। इसीलिए जब आपको पेपर मिला करे तो दोनों से मैच कर लिया करें, यानी कि मान लीजिए फिल इन द ब्लैंक्स का आप फिल इन द ब्लैंक्स आप सॉल्व कर रहे हैं, तो इससे पहले अगर इससे मिलता जुलता क्वेश्चन आया तो वहाँ से आपको इसका आंसर बहुत जल्दी मिल जाता है। तो इसलिए आप जैसे मान लीजिए मैच द कॉलम आप सॉल्व कर रहे हैं, तो मैच द कॉलम के बाद आपने फिल इन द ब्लैंक को सॉल्व नहीं किया है तो एक बार उसको भी देख लें, हो सकता है उसका आंसर वहाँ दिया हो। उसी तरह से फिल इन द ब्लैंक्स को अगर आप सॉल्व कर रहे हैं तो उससे पहले आप ऑप्शनल वाला देख लें, ट्रू फॉल्स देख लें, क्या वहाँ पे इससे मिलते जुलते आपको आंसर हर बार मिलेंगे। ये मेरा एक्सपीरियंस है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। 4.3 है, the term internet of things was coined by. अब देखिए ये फिर वहीं पे वही चीज़ आपका पूछा गया है, लेकिन इस बार थोड़ा सा अलग है इसमें। देखिए इसका मतलब क्या होता है मैं आपको बता दूं, यानी कि इंटरनेट ऑफ थिंग सब सबसे पहले किसके द्वारा खोजा गया था, इससे पहले था कब आपका बना था, तो आपने बताया था 1999। अब यहाँ पे उसका नाम पूछा जा रहा है जिसने उसको बनाया। क्वेश्चन आप समझेंगे तो आपको आंसर आ जाएगा। देखिए लैंग्वेज इस बार इतनी वो डाल दी गई ना इसमें, द टर्म, अब सीधे सीधे बोल देता दी Who invented internet of things तो आप सीधे उसका नाम बता देते। अब यहाँ पूछा गया the term internet of things was first coined by अब ये बाद लोगों को समझ में नहीं आएगा, यहाँ पे ये क्या कॉइंड बाई क्या चीज़ आ गई। तो वही मतलब है ना अलग अलग वोकेब यहाँ पे यूज़ की जा रही है। 4.3 का देखिए ऑप्शन होगा यहाँ पे। अभी मैं राइटर के नाम आपको दिखाता हूँ। तो देखिए ई ऑप्शन बनेगा इसमें, ठीक है? केविन एस्थॉन केविन एस्थॉन जो है आपके, जिन्होंने पहली बार आपको IOT को बनाया था। कब बनाया था? 1999 में, ठीक है? तो आपको दोनों क्वेश्चन यहाँ से तैयार हो जाएँगे। तो थोड़ा सा क्वेश्चन समझने की कोशिश करें बस। 4.4 मॉडर्न पीसी जो आपका होता है मेन कंपोनेंट इस जो होता है उसमें क्या होता है आपका सीपीयू होता है। यानी कि जो अभी लेटेस्ट मॉडल के आधुनिक पीसी जो आपको चल रहे हैं, क्या उसमें मेन आधुनिक जो घटक होता है, वो कंपोनेंट सीपीयू होता है किसके तौर पर? तो देखिए 4.4 का ऑप्शन बनेगा। उसमें हम लोग देखिए आर्डिनो के डिवाइस में जो मेन कंपोनेंट है आपका माइक्रो कंट्रोलर एक प्रकार से कह सकते हैं। और इसमें जो हम लोग यूज़ करते हैं वो क्या यूज़ करते हैं, मेन पार्ट आपका जो है लेटेस्ट में माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है, जो प्रोसेसर जिसको हम लोग बोलते हैं उसी पे करते हैं। तो यहाँ पे एफ ऑप्शन बनेगा जो कि मेन पार्ट है आपका आई थ्री आई फाइव जो वर्जन है आपके वही आपका होता है, मेन पार्ट आपका यही है, ठीक है। तो ऑप्शन आपका बनेगा 4.4 का माइक्रो प्रोसेसर। फाइव नंबर पे आते हैं, इस medium weighted extension of cloud computing in IoT domain. Domain से रिलेटेड क्वेश्चन है, कल के वीडियो में आया था। यानी कि आई IOT डोमेन में क्लाउड कंप्यूटिंग का माध्यम जो है वो भरित विस्तार आपका उसमें क्या होता है। 4.5 का देखिए ऑप्शन क्या बनेगा उसको देखिए सबसे पहले समझे यहाँ पे क्वेश्चन किस प्रकार से निकालना है। आप ये देखिए यहाँ पे पूछा गया है वर्ल्ड, अब देखिए क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में पूछा गया है, ठीक है। यानी कि जब हम IOT को, जैसे कि IOT तो आपकी डिवाइस है नीचे लगी हुई है, और ये क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होते हैं आपके बादल के ऊपर आपके जो सैटेलाइट वगैरह उनसे कनेक्टिविटी यहाँ पे आपको IOT में लेनी है, ठीक है। तो वो किस प्रकार की कनेक्टिविटी, वेटेड अगर एक्सटेंशन आ रहा है डोमेन का तो वहाँ पे किस प्रकार की कनेक्टिविटी होगी देखिए। तो देखिए फॉग कंप्यूटिंग उसको कहलाते हैं, क्या कहते हैं उसको, फॉग कंप्यूटिंग। यानी कि ये आपके बादल हैं, इसके ऊपर सैटेलाइट वगैरह लगी हुई है, यहाँ से आप अगर आपकी IOT डिवाइस है, यहाँ पे IOT डिवाइस तमाम तरह की हो सकती है, खाली आर्डिनो डिवाइस ही नहीं है, आप कोई प्रोग्रामिंग नीचे यूज़ कर रहे हैं तो उसकी कनेक्टिविटी कैसे होगी, इंटरनेट के माध्यम से होगी या क्लाउड कंप्यूटिंग के जुड़ा होगा। मान लीजिए यहाँ पे कोई सर्वर में डेटा होगा तो वहाँ से आप इसको लेंगे तो वो किस माध्यम से आएगा, आपकी फॉग कंप्यूटिंग आपकी कहलाएगा, ठीक है। तो आपको देखिए आंसर किस प्रकार ढूंढना था यहाँ पे आप समझिए। अब यहाँ पे पूछा गया क्लाउड कंप्यूटिंग, तो क्लाउड कंप्यूटिंग का वर्ड आपको यहाँ पे ढूंढना है, एक ही वर्ड है यहाँ पे फॉग कंप्यूटिंग, ठीक है। यहाँ से इसका आंसर इस प्रकार से निकाल सकते हैं आप।
ठीक है, तो 4.5 का आपका हो जाएगा सी नंबर, यानी कि फॉग कंप्यूटिंग। 4.6 पे आते हैं, is design to launch botnet attack from IoT, यानी कि IOT से बॉटनेट हमलों को लॉन्च करने के लिए डिजाइन किया गया है। क्या डिजाइन किया गया है? 4.6 का ऑप्शन बताएँ। मिराइल, देखिए कल के ऑप्शनल में आया था मिराइल का नाम, तो मिराइल को जो है डेवलप किया गया है IOT के द्वारा, जो भी बॉटनेट अटैक्स होते हैं उनको संभालने के लिए, उनको कंट्रोल करने के लिए। किसको? मिराई, ठीक है। जैसे एंटीवायरस आपका होता है उसमें उसी प्रकार से इसमें भी ये मिराई आपका काम करता है। 4.7 the founder of Arduino project is, founder of Arduino project के कौन है? 4.7 का ऑप्शन बनेगा बी मासिमो बांजी। मासिमो बांजी कौन है? मासिमो बांजी, बी ऑप्शन बनेगा मासिमो बांजी। नाम नोट कर ले, दोनों इंपॉर्टेंट नाम है, मासिमो बांजी और Kevin Easton. Personality is derived from Latin word persona meaning, यानी कि देखिए ये आपके IOT के क्वेश्चन है। पर्सनैलिटी लैटिन शब्द लिखा गया है जिसका परसोना, इसका क्या अर्थ होता है? देखिए ये सब लैटिन वर्ड हैं, इनके बारे में मुझको नॉलेज है क्योंकि मैं भी लैंग्वेज का जानकार हूँ, तीन चार लैंग्वेज का, तो इस, इस वर्ड का मुझको मीनिंग मालूम है। 4.8 का मैं आपको ऑप्शन बता देता हूँ। तो देखिए जी ऑप्शन बनेगा इसमें 4.8 का, यानी कि परसोना मीनिंग यहाँ पे क्या होता है, मास्क से डिफाइंड किया जाता है, ऑप्शन बनेगा जी, ठीक है, मास्क। 4.9 यहाँ पे पूछा गया है आपका the statement describing what has happened is called, यानी कि जो हुआ है उसका वर्णन कहा जाता है, यानी कि जो हो चुका है, जो हुआ है अभी हाल ही में, उसका वर्णन आपको करना है, तो आप उसको क्या कहेंगे। 4.1 का देखिए ऑप्शन क्या होगा, यानी कि अभी मान लीजिए हाल ही में कोई न्यूज़ आपकी आ रही है टेलीविज़न पे और वहाँ पे दिखाया जा रहा है किसी की डेथ हो गई या किसी की मौत हो गई, एक्सीडेंट हो गया, तो वो आपकी क्या कहलाएगी। तो देखिए यहाँ पे सिंपल से ऑप्शन है, ये इसमें कोई आपकी प्रोग्रामिंग नहीं करनी। देखिए ऑप्शन दिखा है रिपोर्ट, जो भी हाल ही में आपकी दुर्घटना हुई है वो आपकी आपको क्या सबमिट करना होता है, उसमें रिपोर्ट होती है, रिपोर्ट प्रस्तुत करनी होती है, यानी कि जो स्टेटमेंट स्टेटमेंट होता है अगर उसको आपको हैपन करना है, कॉल करना है, तो आपको रिपोर्ट प्रस्तुत करनी होती है। देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है और कितना सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें आप प्रोग्रामिंग ना ढूँढने लगे कि जाके आप IOT की प्रोग्रामिंग ढूंढे, सिंपल से IOT में दोनों दो प्रकार के क्वेश्चन है। देखिए लॉजिक प्रकार के क्वेश्चन भी इसमें आपके आते हैं, क्योंकि इंटरनेट ऑफ थिंग्स है तो ये थिंग्स के क्वेश्चन है आपके। इंटरनेट थिंग्स ऑफ एप्लीकेशन, तो एप्लीकेशन के क्वेश्चन तो आपके ये हो गए, माइक्रो कंट्रोलर, ये सारे डिवाइसेस वगैरह हो गए, और इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो है वो ये यहाँ पे क्वेश्चन है। थिंग्स के वाले आपके कौन से क्वेश्चन है, एक ये हो गया आपका, एक ये दो क्वेश्चन आपके थिंग्स के क्वेश्चन है। उसके बाद सॉरी ये वाला आपका लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, board of Arduino family can be use to sewn into clothing, यानी कि अब देखिए जो हुआ है उसका वर्णन कहा जाता है, नहीं board of family can be use to sewing sewing in to clothing. तो ये भी बेसिकली उसी का ही क्वेश्चन है 4.10 का ऑप्शन बनेगा। देखिए यहाँ पे क्या बनना चाहिए, लिली पैड, यानी कि डी ऑप्शन बनेगा इसका, लिली पैड। तो ये कुछ क्वेश्चन जो है नए हैं, जैसे कि लिली पैड हो गया आपका, मेराई हो गया, ये नए नए वर्ड हैं आपके, और आपका फॉग कंप्यूटिंग हो गया, मास्क हो गया, ये कुछ क्वेश्चन नए हैं। बाकी माइक्रो प्रोसेसर के बारे में आपको पता ही है, रिपोर्ट के बारे में माइक्रो कंट्रोलर पता है, ये तो आपके नाम है तो इनको हम इंक्लूड नहीं करेंगे। बाकी नैनो के बारे में आपको पता ही होगा, एनालॉग के बारे में आपको पता ही है, पी डब्ल्यू एम ये नया वर्ड है। तो कुछ चीज़ें आपको पता है, कुछ चीज़ें इसमें आपकी नए वर्ड हैं, तो इनको आप अच्छे से तैयार कर लें। हो सकता है क्वेश्चन इसमें रिपीट हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, आपका गोल्डन चांस रहेगा कि हाँ आपने ये क्वेश्चन सॉल्व किए थे, आपको इसमें से क्वेश्चन मिल गए, ठीक है। तो इनके नए क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट पार्ट जब शुरू करूँगा उसमें आपको नए क्वेश्चन दूँगा जो कि नीलट ने प्रोवाइड नहीं किए हैं अभी तक और कहीं भी आपको अवेलेबल नहीं होंगे। तो यहाँ तक कि वीडियो आपको समझ में आ गई है, किसी भी क्वेश्चन में डाउट है, इससे सरल अगर कोई पढ़ा दे तो मुझको बताएँ, इससे ज़्यादा सरल मेरा मानता कोई तरीका नहीं है। और मैंने आपको कोई भी ऐसी चीज़ नहीं बताई जिससे कि मैंने आपको बोला बुक उठाएँ या आप जाके रटे, मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस करें। मैंने जो क्वेश्चन इसमें पूछे गए थे उसी में से आपको आंसर ढूंढना सिखा दिया है, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपको कोई सिखाए तो मुझको बताएँ। मैंने आपको बता दिया है कौन कौन सी क्वेश्चन होते हैं, कैसे उनको छांटा जाता है, वो सारी चीज़ें मैंने इन्हीं के माध्यम से आपको समझा दी है, ठीक है। तो आज आपका मैंने चारों मॉड्यूल के एक एक सेट आपको कंप्लीट कर दी हैं, M one, M two, M three और एम फोर, ठीक है। चारों के एक एक पार्ट आपके हो चुके हैं। अब इनका सेकंड पार्ट हम स्टार्ट करेंगे, जल्दी आपको इसके मॉक टेस्ट मिलेंगे। और अभी तक आपने गेस पेपर या PDF नोट नहीं परचेस किए तो बिल्कुल परचेस कर लें। एग्जाम 12 सितंबर की डेट आपकी आई हुई है। अच्छा होगा कि आपका एग्जाम हो जाता है तो आप एक तरह से टेंशन फ्री होंगे, नहीं होगा तो फिर आपको और ज़्यादा पढ़ाई करनी पड़ेगी। जितना डील होगा उतना आपको ज़्यादा पड़ेगा, उतना टेंशन भी होगी, क्योंकि आपने ऑलरेडी बच्चे हमारे साथ फरवरी से तैयारी स्टार्ट कर चुके थे। फरवरी से हम इसकी क्लासेस आपको करवा रहे हैं कंटिन्यू, और अभी तक हम आपको मॉक टेस्ट सॉल्व करवा रहे हैं। मॉक टेस्ट हम लेट में ही करवाते हैं इसीलिए क्योंकि आपको उसी दिन पढ़ें और अगले दिन जो लास्ट ईयर के मैं आपको बता दूं, जनवरी के जब हम बैच पढ़ा रहे थे आपके, तो जनवरी में मैंने एक एक दिन पहले आपको जो मॉक टेस्ट कराए थे और वो शाम वाले पेपर में वो आपको देखने को मिल गए थे, अगले वाले दिन पेपर में देखने को मिल गए थे। बच्चों के कमेंट अभी तक पढ़े हैं, आप उन वीडियो पर जाकर देख सकते हैं, हमारे पास भी मैसेज अवेलेबल है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ जो बताया जाता है यहाँ पे कोई टाइम पास नहीं करते हम। देखिए कोई भी बच्चे इसमें कमेंट का मैं रिप्लाई नहीं लेता हूँ, किसी भी कुछ नहीं करता हूँ, सिर्फ आपको जो क्वेश्चन होते हैं उसके आंसर के बारे में पूरा पूरा एक्सप्लेन आपको करता हूँ, और चैनल पर क्या होता है उसके बारे में मुझको नहीं मालूम है, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर कर दें और कंटिन्यू से बने रहें, आपको नए नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और सारा गेस्ट पेपर मैंने बना दिया है हिंदी इंग्लिश में, जिसको भी परचेज करना वो व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकता है। देखिए इसी में पेपर सेट आपको अवेलेबल है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ये सारे क्वेश्चन मैं आपको जब गेस्ट पेपर देंगे उसमें इन सभी के आंसर आपको मिलेंगे। एम वन एम टू जितने पेपर रिलेटेड ने दिए हुए हैं गेस्ट पेपर के रूप में, इन सभी के आंसर डाल दूंगा और नए क्वेश्चन आपको उसमें मिल जाएंगे, क्वेश्चन विद आंसर, ठीक है। ओके, तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।